वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Ranveer Singh के ड्रेसिंग सेंस और उनके फंकी लुक्स के बारे में उन्हें जितना भी कोई कुछ भला बुरा कह ले, लेकिन बात जब उनके एक्टिंग की आती है तो हर कोई उनकी तारीफ ही करता है, चाहे वो खिलजी हो या Bajirao. He is master at his acting. और फिर एक बार Ranveer Singh आ रहे हैं एक अलग अंदाज में एज kapil Dev. और मुझे पता है कि आप में से 99% लोगों ने 1983 में जन्म भी नहीं लिया होगा, मैं भी कहां पैदा हुआ था। बट बॉस, 1983 में जब वनडे मैचेस में किसी भी देश के खिलाड़ी के लिए कलर कोड नहीं होता था, सब लोग व्हाइट ड्रेस पहनते थे। हमारे देश ने Cricket के इतिहास में first time ever world cup जीता था और उसी टाइम से हमारा इंडिया Cricket में छा गया था। और 83 movie भी उसी हिस्टोरिक इवेंट पर बेस्ड होने वाली है। And what a character study यार, स्पेशली Ranveer Singh का look as Kapil Dev and the accent 90-95% match कर रहा था। अब देखिए, जिनको Cricket पसंद नहीं उनको लगान मूवी भी बहुत पसंद आई थी, Cricket बेस्ड होने के बावजूद। और देखिए, मूवी है तो मसाला तो होगा ही। तो 83 भी एक रियल एंड हिस्टोरिक इवेंट पर बेस्ड होने के बावजूद इसमें बॉलीवुड का फ्लेवर तो होगा ही। बाकी जिस टाइम में उस वक्त सिर्फ West Indies, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया का दबदबा था और इंडिया को कोई गिनता भी नहीं था, उस वक्त kapil Dev जी के टीम ने जिस तरह से इंडिया का नाम ऊंचा किया था वो theatre में एक्सपीरियंस करना तो बनता है। बाकी ये एक हिस्टोरिक इवेंट पर बेस्ड ड्रामा मूवी है जिसमें हमें क्लाइमैक्स का तो पता है, बट इंडिया ने पहली बार Cricket World Cup कैसे जीता था और कितना स्ट्रगल करके जीता था वो इस मूवी की स्टोरी होने वाली है। वैसे Ranveer Singh के अलावा इसमें Pankaj Tripathi जी है और इनके तारीफ में शब्दों की कमी तो हमेशा पड़ जाती है, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों दीपिका का लुक थोड़ा नकली नकली सा लगा, शायद उनके बालों की वजह से। बट बाकी इस ट्रेलर में कमियां निकालने लायक ज्यादा कुछ था नहीं, हर किसी की मेहनत ट्रेलर में दिखाई दे रही है। वैसे ये मूवी पिछले साल ही release होती, बट कोविड के चलते अब ये release होने वाली है 24 दिसंबर को थिएटर्स में। ट्रेलर देखने के बाद मेरी एक्सपेक्टेशन तो मूवी से बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। I hope कि Cricket मैचेस के बीच गूज बम्प्स वाले मोमेंट्स हो। बाकी तो release के बाद पता चल ही जाएगा कि मूवी एक्चुअल में कैसी होगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।